आज का वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी एक साल का ड्रॉप लिया है। अगर आप इन टॉप कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, COEP VJTI जैसे टॉप कॉलेजेस में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो, तो आपको CET exam में कितने परसेंटाइल लाने हैं और आपकी क्या रैंक होनी चाहिए, ये सारी चीजें आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो VJTI computer engineering का कट ऑफ आप यहाँ पे देख सकते हो, जी ओपन का 99.94 और क्लोजिंग रैंक देखो यहाँ पे 99 पे क्लोज हो चुका था। I hope ये विजिबल होगा आप सबको। यहाँ पे देखो कंप्यूटर इंजीनियरिंग का कट ऑफ जो गया है। So hi everyone, this is Sameer, mission COEP VJTI Maharashtra के one of the top college, India के one of the best colleges में नाम आता है COEP VJTI का। अगर आप इन टॉप कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, COEP VJTI जैसे टॉप कॉलेजेस में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो, तो आपको CET exam में कितने परसेंटाइल लाने हैं और आपकी क्या रैंक होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, इन टॉप कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको CET exam के लिए कैसे प्रिपरेशन करनी है। अभी CET exam को लगभग लास्ट के सिर्फ 3 महीने से भी कम टाइम रह गया है अभी, तो इन 3 महीने में आपको कैसे प्रिपरेशन करनी है तब जाके आप जो है COEP VJTI college में एडमिशन ले सके, ऐसी कैसी प्रिपरेशन करनी चाहिए, सारी चीजें आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। और लास्ट वीडियो में काफी सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि भैया जो स्टूडेंट्स रिपीट करने वाले उनके लिए क्या स्ट्रेटजी होने वाली है। देखो आज का वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी एक साल का ड्रॉप लिया है। ड्रॉपर्स के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आज का वीडियो आप बिल्कुल भी मत मिस कीजिए, because आपने ऑलरेडी एक साल जो है यहाँ पे लगा दिया है एंड यहाँ से जो है आपको एक स्टेप और ज़्यादा मेहनत करनी है, because अब यहाँ से जो है आप बहुत ही ज़्यादा करीब हो अपने गोल से। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स से मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप सभी स्टूडेंट्स का कौन सा ड्रीम कॉलेज है, आप CET के थ्रू जो है कौन से ड्रीम कॉलेज में अपना एडमिशन लेना चाहते हो। देखो जब तक आप अपना ड्रीम नहीं डिसाइड कर लेते हो, जब तक अपना गोल नहीं डिसाइड कर लेते हो, तब तक आप उतनी मेहनत नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर आपने एक माइंडसेट बना लिया कि हाँ मुझे इंजीनियरिंग करनी है तो टॉप कॉलेज से ही करनी है, ये अगर आपका माइंडसेट रहा तो आप उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करोगे। अगर सपोज कोई टॉप कॉलेज का 99% कट ऑफ किया है तो 99% के लिए आप प्रिपरेशन करोगे। अगर लेकिन आपके माइंड में अगर ऐसा है कि मुझे एवरेज कॉलेज से ही इंजीनियरिंग करनी है तो आप उतनी अच्छी प्रिपरेशन नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले अपना माइंडसेट में एक क्लियर कर लो कि आपका ड्रीम कॉलेज क्या है एंड आपको कौन से कॉलेज से जो इंजीनियरिंग करनी है, ये आपका क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी स्टूडेंट्स न्यू है इस चैनल पे, जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। MHT CET से रिलेटेड, HSC exam से रिलेटेड सारी अपडेट, सारी वीडियोस आपको इस चैनल के थ्रू देखने को मिलेगी, as well as admission process से रिलेटेड काफी सारे वीडियोस मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मुझे बताओ आप सभी स्टूडेंट्स का ड्रीम कॉलेज कौन सा है। कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट करो अपना ड्रीम कॉलेज। सबसे पहले हम लोग अभी कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे मैंने बताया कि महाराष्ट्र के जो टॉप कॉलेजेस है, जैसे COEP हो गया, VJTI हो गया, PICT हो गया, इन टॉप कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए क्या कट ऑफ होता है। लास्ट ईयर का मैं आपको कट ऑफ बता दूं। यहाँ पे मैंने यहाँ पे COEP का कट ऑफ ओपन करके रखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो COEP का कट ऑफ। अगर मैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग की मैं बात करूँ, I hope ये विजिबल होगा आप सबको। यहाँ पे देखो कंप्यूटर इंजीनियरिंग का कट ऑफ जो गया है 99.91 परसेंटाइल गया है। एंड इसका क्लोजिंग रैंक देखो 151, 99.91 परसेंटाइल पे जो है कंप्यूटर इंजीनियरिंग का कट ऑफ गया है। यहाँ पे और एक लास्ट ईयर जो है न्यू ब्रांच आई थी रोबोटिक्स एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसका कट ऑफ देखो आप 99.64। यानी कि अगर आपको टॉप कॉलेज में एडमिशन लेना है, चाहे कोई भी ब्रांच में आप ले रहे हो, वहां पे आपको 99 परसेंटाइल लाने ही पड़ेंगे। ये जी ओपन का मतलब होता है जनरल ओपन। अगर मैं आपको vjti college का कट ऑफ बताऊं तो vjti college का भी कट ऑफ हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो vjti computer engineering का कट ऑफ आप यहाँ पे देख सकते हो जी ओपन का 99.94 और क्लोजिंग रैंक देखो यहाँ पे 99 पे क्लोज हो चुका था, एडमिशन 99 रैंक पे जो है क्लोज हो चुका था। यहाँ पे देखो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT का कट ऑफ देखो 99.87 गया। अब यहाँ से क्लियर होना चाहिए कि आपका टारगेट 99 अबोव परसेंटाइल है सीईटी एग्जाम में, तब जाके आप इन कॉलेज में एडमिशन ले पाओगे। बाकी कैटेगरी के भी कट ऑफ है, यहाँ पे आप देख सकते हो सारे कैटेगरी के कट ऑफ यहाँ पे मेंशन किए गए। ऑल्दो मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा व्हाट्सएप ग्रुप में, आप वहाँ से भी कैटेगरी के कट ऑफ चेकआउट कर सकते हो। अब 99 परसेंटाइल स्कोर करने के लिए कैसे प्रिपरेशन करना है, अब हम लोग वो डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मेक प्रॉपर स्ट्रेटजी। अभी मेक प्रॉपर स्ट्रेटजी में आपको कैसे स्ट्रेटजी बनानी है तो मैं आपको सिंपल लॉजिक बताता हूँ, ठीक है। देखो आप पीसीएम से जो है एग्जाम देने वाले हो, ठीक है। अब मैथ्स जो है वो 100 मार्क्स का आने वाला है, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री 50-50 मार्क्स का आने वाला है। अब यहाँ पे मैथ्स में जो है आपको 50 क्वेश्चंस आने वाले जो कि 2 मार्क्स के होने वाले हैं, ठीक है, जो कि 2 मार्क्स के होने वाले हैं। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि आप मैथ्स को जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लो, because यहाँ पे सबसे ज़्यादा वेटेज जो है वो मैथ्स कवर कर रहा है। अगर आपका मैथ्स स्ट्रॉन्ग है, अगर सपोज यहाँ पे 100 है, 100 में से आप अगर यहाँ पे 80 या फिर 85 तक लेके जाते हो अपना स्कोर सीईटी एग्जाम में, और इस 100 में से अगर आप लेके जाते हो 80 या फिर 85, ऐसे करके अगर हम लोग यहाँ पे टोटल करेंगे तो 170 प्लस आपका स्कोर जा रहा है एंड 170 स्कोर पे आपको 99 परसेंटाइल आ जाएंगे। 160 प्लस अगर आप स्कोर कर रहे हो सीईटी एग्जाम में, then definitely आपको 99 परसेंटाइल आएंगे। 99 परसेंटाइल 160 मार्क्स पे आ जाते हैं। तो अगर आप इतना स्कोर कर रहे हो, इतना टारगेट कर रहे हो, देखो मैथ्स के लिए सबसे ज्यादा आपको एफर्ट्स लेने पड़ेंगे। मैथ्स के आपके फंडामेंटल कंसेप्ट, आपके डिफरेंशिएशन, आपके कैलकुलस वाला जो पार्ट है वो काफी अच्छे से होना चाहिए, तब जाके आप मैथ्स में 80 से लेके 85 मार्क्स स्कोर कर सकते हो। एक ऐसा प्रॉपर स्ट्रेटजी बनाओ जिससे जो है आप इतना यहाँ पे ये स्कोर तक आप अचीव कर पाओ। अब ये स्कोर अचीव करने के लिए कैसे प्रिपरेशन करनी है, चैप्टर की कैसे प्रिपरेशन करनी है, वो सारी चीजें अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको जो है चैप्टर वाइज एमसीक्यूज आपको सॉल्व करने, 150 एटलीस्ट आपको एमसीक्यू सॉल्व करने। 150 एमसीक्यू सॉल्व करने का मेन रीजन क्या है, आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि mht CET exam में कैसे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और डिफिकल्टी लेवल क्या होती है। ठीक है, अगर आपको डिफिकल्टी लेवल पता चल जाएगी एंड कैसे टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं, अगर आपकी वो प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी तो CET exam में आप इजीली क्वेश्चंस को ना सॉल्व कर सकते हो। mht CET exam में आपको 50 क्वेश्चंस 90 मिनट में सॉल्व करने हैं मैथमेटिक्स के, और पीसी फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के 100 क्वेश्चंस आपको 90 मिनट्स में सॉल्व करने। वहाँ पे टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आपको टाइम मैनेज करने के लिए पहले आपको मॉक टेस्ट को प्रैक्टिस करना है, आपको MCQs को प्रैक्टिस करना है। तो एटलीस्ट आप जो है हर एक चैप्टर के 100 टू 150 MCQs practice करो, तब जाके आपके सारे टाइप के क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। ठीक है, अभी यहाँ पे नेक्स्ट मैं यहाँ पे लिखा हूँ कि स्टार्ट गिविंग मॉक टेस्ट। जो स्पेशली जो रिपीटर स्टूडेंट्स है, जो जिन्होंने ड्रॉप लिया है, उनको अभी मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर आप कोई भी चैप्टर प्रिपेयर कर रहे हो, जैसे आपने सोल्यूशन चैप्टर प्रिपेयर कर लिया केमिस्ट्री में, फिजिक्स में ऑक्सीलेशन चैप्टर प्रिपेयर कर लिया, एक बार आप उन चैप्टर का मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करके देखो। अभी मॉक टेस्ट के लिए राइजिंग एजुकेशन का ऐप डाउनलोड कर लो, वहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट मैं मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। लास्ट ईयर के मॉक टेस्ट ऑलरेडी अवेलेबल है वहां पे विश्वास बैच में, और भी काफी सारे मैं मॉक टेस्ट जो है आपके लिए अरेंज करने वाला हूँ इन फ्यूचर। थोड़ा सा जैसे मैं फ्री हो जाता हूँ आपके लिए चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट मैं फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करवाने वाला हूँ। तो आपको जो है मॉक टेस्ट हर एक चैप्टर का देना है, वहां से आपको पता चलेगा कि आपके कौन से क्वेश्चंस रॉन्ग हो रहे हैं, और जो क्वेश्चंस आपके रॉन्ग हो रहे हैं उसको फिर से आपको सॉल्व करना है। ऐसे नहीं है कि सिर्फ आपने मॉक टेस्ट दे दिया, उसको एनालिसिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉक टेस्ट देना और उसको एनालिसिस करना, ये दोनों चीजें आपको करनी है, तब जाके आपका स्कोर इंप्रूव होगा। जो ड्रॉपर स्टूडेंट्स है उनके लिए ये स्टेप काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करना ही करना है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट जो है प्रिपेयर your formula sheet. ठीक है, अभी लास्ट टाइम आपने जो ड्रॉपर थे आपको पता होगा कि पूरा का पूरा जो आपका mht CET का पेपर है वो पूरा का पूरा फॉर्मूला बेस्ड होता है। जब तक आपको फॉर्मूले नहीं याद आएंगे आप तब तक क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाओगे, और इतने सारे फॉर्मूले एट अ टाइम याद रखना डिफिकल्ट हो जाता है, हर एक स्टूडेंट को डिफिकल्ट हो जाता है एट अ टाइम इतने सारे फॉर्मूलेस, फिजिक्स के इतने सारे फॉर्मूलेस, आपके केमिस्ट्री के इतने सारे, मैथ्स के इतने सारे फॉर्मूलेस याद रखना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है। तो आप क्या करो, पहले से जो है ना अलग अलग फिजिक्स का आप पूरा एक अच्छे से फॉर्मूला शीट प्रिपेयर करके रख लो, then mathematics का एक अलग से रखो, केमिस्ट्री का एक अलग से रखो, मैथमेटिक्स का अलग से रखो। ऐसे फॉर्मूला शीट पहले से ही प्रिपेयर करके रखो। देखो बिना फॉर्मूलेस के आपके क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं हो पाएंगे, आपको फॉर्मूलेस पूरे रटे होने चाहिए, तभी आप mht CET exam में MCQ को सॉल्व कर पाओगे। तो फॉर्मूला शीट अभी से ही बना के रखो, अपने रूम के वॉल पे जो है जितने भी आप फॉर्मूले लिख रहे हो जो याद नहीं हो रहे उनको वॉल पे स्टिक कर लो, और डेली सुबह 5 मिनट जो इन फॉर्मूले शीट को दो, ऑटोमेटिकली वो सारे फॉर्मूलेस आपके याद हो जाएंगे। आज से ही जो है अपने रूम के वॉल पे इंटीग्रेशन कैलकुलस के सारे फॉर्मूलेस यहाँ अभी से ही जो है वॉल पे लगा के रख दो, जब तक mht CET exam है तब तक। और जब तक mht CET exam होने वाली है तब तक आप बस 5 मिनट सुबह उठ के वो फॉर्मूले शीट को रीड करो, या फिर अपने बस उसको देखो, अपने आप जितने भी फॉर्मूले आपके दिमाग में सेट हो जाएंगे। 3 महीना अगर आप लगातार उनको देखोगे तो आपको पूरे के पूरे फॉर्मूले सेट हो जाएंगे, आपको अलग से मेहनत करने की जरूरत नहीं है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको रिवीजन भी करनी है। ऐसा नहीं है कि आपने एक चैप्टर कर लिया उसके बाद आप नेक्स्ट चैप्टर जा रहे हो, ऐसे करते करते आपने जो फर्स्ट डे जो आज चैप्टर प्रिपेयर किया है वो एक हफ्ते के बाद आप भूल जाओगे। तो उसके लिए रिवीजन करते रहना है। एक बार चैप्टर प्रिपेयर करने से चैप्टर नहीं प्रिपेयर होता है, एटलीस्ट 4 से 5 बार उसको रिवाइज करना पड़ेगा, तब जाके आपका वो चैप्टर प्रिपेयर होगा, ठीक है। उसके बाद जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है PYQs। अब CET exam की मैं अगर बात करूं तो CET exam में 60 to 70% जो क्वेश्चंस होते हैं, सेम टू सेम क्वेश्चंस मैं नहीं कह रहा हूं, लेकिन जो 60 to 70% जो क्वेश्चंस होते हैं वो सेम कंसेप्ट पे आते हैं। PYQs के कंसेप्ट पे ही सेम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बस वैल्यूज डिफरेंट होती है। अगर आपने PYQs सारे चैप्टर्स के अच्छे से PYQs कर लिए, अभी लास्ट ईयर्स के भी अगर आपने 10, आपके 5 शिफ्ट के 10 पेपर होते हैं, ऐसे 10 पेपर्स और उसके लास्ट ईयर ऐसे आप 20 पेपर्स भी अगर आप सॉल्व कर लोगे तो आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि हाँ इस चैप्टर पॉलीमर चैप्टर में से कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, इंटीग्रेशन में से कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, ऑक्सीलेशन में से कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिसको ज़्यादा फोकस करना है। ये सारे टाइप्स के क्वेश्चन जो आपके दिमाग में फिट हो जाएंगे। एंड PYQ solve करने का एक और एक मेन रीजन ये है कि आपको जो है पूरा आइडिया मिल जाएगा कि अब मैं ये चैप्टर प्रिपेयर कर रहा हूँ, अब जब रिवीजन करोगे कि हाँ ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा गया था, इसको मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है एंड इसको और अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो PYQs को आप बिल्कुल भी मत स्किप करना, PYQs are the most important, ठीक है। I hope ये आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम आती है CET से रिलेटेड, अगर आपको कुछ भी अगर आपको पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, व्हाट्सएप ग्रुप पे पूछ सकते हो। राइजिंग एजुकेशन का ऐप डाउनलोड करो, लास्ट ईयर का विश्वास बैच जो है 1 रुपये में अवेलेबल है। वो 1 रुपया भी जस्ट मैंने इसलिए प्राइस रखा है कि वो बैच जो है नहीं बन पाएगा, वो डायरेक्टली फ्री जो है हम लोग बैच को नहीं लॉन्च कर सकते, इसलिए मैंने 1 रुपया उसका फी रखा है। लास्ट ईयर का बैच है वो विश्वास बैच। हम लोग अभी बहुत ही जल्द मैं आपको free of cost mock test भी प्रोवाइड करने वाला हूँ, जो चैप्टर वाइज सारे मॉक टेस्ट आपको अवेलेबल हो जाएंगे। राइजिंग एजुकेशन का ऐप डाउनलोड कर लो और जिसने भी ग्रुप नहीं ज्वाइन किया वो ग्रुप ज्वाइन कर लो। आज का वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट सेक्शन में बताओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.